जिन्दगी जिन्दगी हमें कभी-कभी ऐसे मोड पे ला देती है जब हमारे पास कोई आप्षिन नहीं बचता मन मार के मजबूरी में वो काम करना पड़ता है मेरा नाम करन नागराज मैं एक कॉंट्रेक्ट किलर हूँ लोगों को मारने के पैसे मिलते हैं बच्पन से निशानी बाजी का शौक था पता नहीं था बड़ा होकर ये काम करूँगा मैं कॉंट्रेक्ट किलर कैसे बना ये तो एक लंबी कहानी है फिर कभी फुरसत में बताऊंगा फिलाल तो मुझे इन दो लोगों को पकड़ने का काम मिला है दो लोग जो मज़े के लिए लोगों को बहुत ही बेदर्दी से मारते हैं दोनों को पुलिस पाट सालों से दून रही है कहते हैं इन्होंने सौ से जादा लोगों को मारा है पुलिस के पास इनकी कोई जानकारी नहीं है लेकिन अंडरवर्ड में इनकी तारिफ बहुत बार सुनी है क्यूंकि ये सबूत नहीं छोड़ते हैं उनको लगता है ये लोग हिटमैन से भी अच्छा काम कर सकते हैं वैसे भी मुझे ये काम छोड़ना था लेकिन बॉस ने कहा ये आखरी काम कर दो फिर अपने मर्जी से जीना बॉस की बात नहीं टाल सकता था दोनों के बारे में इतना सुना था कि डर लगने लगा था उनका मैं दोनों को एक साल से धून रहा था मुंबई, गोवा, कोलापूर, नाकपूर, सोलापूर, हर जगा धून दूना और फिर एक दिन ऐसा कुछ हुआ के पैरो तेले जमीन की सकते झाल के बारे में दूना झाल झाल झाल